Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज बनाएंगे पुरानी शर्ट से इस तरीके के स्टोरेज बैग, और जो मैं जिस तरीके से बताने जा रही हूँ इस तरीके को फॉलो करके अगर आप बनाओगे तो आपके स्टोरेज बैग का साइज़ बड़ा बनेगा, मतलब तीन से चार इंच तो साइज़ में बढ़ेगा ही। साथ ही आपको दो वाइट पॉकेट मिलेगी, बिल्कुल फ्री पैटर्न में बनाया है, मेजरमेंट का बहुत तामझाम नहीं है और कॉलर के सिवा पूरे कपड़े का यूज़ हुआ है, कुछ भी एक्स्ट्रा वेस्ट नहीं हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप किए बगैर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसको बनाना सीखते हैं। मैंने यहाँ पे पुरानी शर्ट ली है। शर्ट का साइज़ कुछ भी हो सकता है, मीडियम, लार्ज, एक्सेल, कोई भी साइज़ हो चलेगा। आपको बेसिक पैटर्न सीखना है कि किस तरीके से आप बड़े साइज़ में बैग बना सकते हो। इसको अच्छे से फ्लैट बिछा लीजिए। होता क्या है, आर्म होल के साइड से हम कट करते हैं इसे, तो देखिए अंदर साइड से नहीं कट करना है, आपको बाहर की तरफ कट करना है। भले ही इसमें थोड़ी सी स्लीव आ जाए, मतलब ऐड ही रहे, कोई दिक्कत नहीं है। आपको एक रेक्टेंगल पीस निकालना है। कॉलर के साइड से भी कट कर लीजिए, सिर्फ आपका कॉलर ही बचेगा। बाकी कॉलर के ऊपर जो शोल्डर वाला पार्ट है ना, यहाँ से भी स्ट्रेट पट्टी निकल के रफ साइड फिनिश करने के काम आ जाएगा। एक रेक्टेंगल पीस निकल चुका है, दो स्लीव निकली हैं ये। इस दो स्लीव से हम हैंडल और दो पॉकेट निकालेंगे। जो राउंड घेरा दिया है नीचे के साइड में, इसको भी कट करके स्ट्रेट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से आर्म होल वाला साइड है, वी शेप में कटा हुआ, इसको हम बाद में स्टिच कर लेंगे। पहले क्या करते हैं, बटन पट्टी है इसे कट करेंगे, क्योंकि मुझे जिप पसंद है, बैग में जिप थोड़ा सा अच्छा रहता है बंद करने में, और अगर आपके पास जिप नहीं है, लगानी नहीं आती, तो आप बटन पट्टी भी रख सकते हो। इसको थोड़ा सा खोलने बंद करने में टाइम लग जाता है, तो आप बटन पट्टी के साथ भी बना सकते हो अगर बिना जिप के बनाओ तो। देखिए इस तरीके से जिप को लगाना है हमें। जिप की सीधी साइड नीचे की तरफ रखनी है, उल्टी साइड ऊपर की तरफ रखनी है, और पूरे पर सिलाई लगाकर पलटकर हम इस पर टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। दूसरी जिप को दूसरे साइड पर सीधी साइड नीचे की तरफ स्टिच करके पलटकर टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो जिप को स्टिच कर लिया, तो दोनों साइड जिप हमारी फिनिशिंग से लग चुकी है। अब देखिए आर्म होल वाला साइड जो अभी खुला हुआ है, वी शेप में जो खुला हुआ है, इसको हम बंद करेंगे। कैसे, बस इस तरीके से पलट लीजिए। देखिए फिटिंग की सिलाई तो लगी हुई है साइड से, बस आगे बढ़ा लीजिए यहाँ से यहाँ तक। थोड़ा सा सिलना है, जितना आपने आर्म होल का हिस्सा लिया हुआ है बस इतना ही स्टिच कर लीजिए। तो ये जो आप को थोड़ा सा रफ दिख रहा होगा ना, ये आपका कॉर्नर चला जाएगा जब कट करेंगे कॉर्नर, और बैग आपका थोड़ा बड़े साइज में बन जाएगा। तो यही ट्रिक है और बहुत सिंपल है इसको बनाना। तो जिप लग चुकी है, साइड से जो आर्म होल वाला पार्ट खुला था वो भी स्टिच हो चुका है, तो पूरा एक रेक्टेंगल पीस बन चुका है। इसको एक दो मिनट के लिए साइड में करते हैं। अब मैंने लिया है यहाँ पे स्लीव। स्लीव से देखिए जो नीचे वाला साइड है ना, इसको हमें कट कर लेना है। देखिए ब्लैंकेट वाला डिज़ाइन बना रहता है, साइड से इसको कट कर लीजिए। तो ये हमारा पॉकेट के लिए हो जाएगा। दोनों स्लीव से हमें यही वाला पोर्शन निकाल लेना है। तो ये दो हमारे पॉकेट बन जाएंगे और जो स्लीव का एक्स्ट्रा पार्ट होगा उससे हम हैंडल बनाएंगे। बटन्स को निकाल लीजिए।
फ्लैट बिछा लिया इस पीस को। अब देखिए इस तरीके से जिप को ऊपर की तरफ कर लेना है और हमें बिल्कुल सेंटर पॉइंट लगा लेना है इस तरीके से खींचते हुए। तो एक सेंटर पॉइंट इस साइड और एक इस साइड लगा लेंगे। सेंटर पॉइंट का निशान लगा लिया। अब जिप को इसी सेंटर पॉइंट पे लाके हम अटैच कर लेंगे। बिल्कुल आपको सेंटर में ले आना है, इसीलिए सेंटर पॉइंट का निशान लगाया था। देखिए दोनों को इस तरीके से अच्छे से हाथों से फ्लैट कर लीजिए। इसके बाद आप पिन अप कर लीजिए। पिन कर लिया। पिन करने के बाद अब हम बनाएंगे इसके कॉर्नर। तो मैं यहाँ पे थ्री बाई थ्री का कॉर्नर बना रही हूँ और इसको बनाने के बाद मुझे लगा अगर ये फोर बाई फोर या फाइव बाई फाइव का होता तो ये और भी सुंदर लगता। तो आप अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हो। बनने के बाद भी मैं आपको फाइनल साइज़ दिखाऊंगी इसका। तो थ्री बाई थ्री का मैंने यहाँ पे कॉर्नर बना लिया है। अब इसी कॉर्नर पे हम इसे कट कर लेंगे। तो फाइनल साइज़ मैं आपको दिखाऊंगी। इसके बाद अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा वाइड बना है तो आप फोर या फाइव इंच पर कट कर सकते हो कॉर्नर को। देखिए इस तरीके से पूरा ओपन कर लेना है। सीधी साइड है ये ऊपर की तरफ। अब जो ये मैंने कट किया था स्लीव से पैटर्न को, इसे हमें इस तरीके से रखना है। इसको रखना कहाँ पे, जहाँ पे देखिए कॉर्नर कट किया है ना, बिल्कुल वहाँ पे हमें सेंटर पे रखना है। पूरे को तीन साइड से पैक कर लेंगे। ये हमारी पॉकेट हो जाएगी, एक साइड इस तरफ और दूसरे साइड इस तरफ। तो जो कॉर्नर कटा हुआ है बिल्कुल उसके सेंटर पे हमें रखना है। तो बिल्कुल फ्री पैटर्न है, जितना आप कॉर्नर बनाइएगा उतनी बड़ी आप पॉकेट कट कर सकते हो। तीन साइड से पैक कर लीजिए। ऊपर से देखिए हमारा पॉकेट ओपन साइड है। तो इस तरीके से दोनों पॉकेट को स्टिच कर लेना है। मैंने दोनों पॉकेट स्टिच कर लिया है, तीन साइड से पैक कर लिया है। ऊपर साइड से इसकी ओपनिंग है और ध्यान रखिएगा जहाँ पे जिप लगी है पॉकेट की ओपनिंग उस साइड होनी चाहिए, कि जहाँ जिप लगी है वहीं पे हमारी ओपनिंग है पॉकेट की। अब लिया है मैंने स्लीव का बचा हुआ पार्ट, इससे हम स्ट्रिप को निकालेंगे हैंडल के लिए। तो फाइव फाइव इंच की चौड़ी पट्टियाँ ली है मैंने, कपड़ा लिमिटेड ही है तो थोड़ा सा जॉइंट लगेगा। और लंबी पट्टियाँ कट कर लिए, ज्वाइन कर लीजिए, लंबी पट्टी बना लीजिए फाइव इंच चौड़ी और हमें फोल्ड करके बेल्ट को बना लेना है। तो जो मैंने बेल्ट बनाया है वो ट्वेंटी फाइव इंच है इसकी लेंथ। देखिए दो बेल्ट मैंने बनाया हुआ है और जोड़ पड़ा हुआ है इसमें, तो ट्वेंटी फाइव इंच इसकी लेंथ है। तो इस तरीके से दो हैंडल हो गए, हाफ हाफ इंच ऐसे फोल्ड कर लीजिए। ऊपर की तरफ हमारा हैंडल होना चाहिए, साइड में जहाँ पॉकेट लगी है उसके स्टार्टिंग पॉइंट पे जहाँ भी आपको लगे वहाँ पे भी आप स्टिच कर सकते हो। तो इस तरीके से स्टिच कर लीजिए। देखने में बहुत खूबसूरत लगता है ये पैटर्न। इस तरीके से हाफ इंच करते दोनों साइड से हमें स्टिच कर लेना है। अच्छे से पक्का कर लीजिए। तो ये मैंने हैंडल भी अटैच कर लिया। देखिए पॉकेट हमारी इस तरीके से है और ये हैंडल हो गया। अब क्या करेंगे, अब बस सिर्फ हमें डालना है इसमें रनर। तो डबल रनर मैं ऐड करूँगी इसमें।
एक इस साइड से और एक इस साइड से। रनर मैंने ऐड कर लिया है। अब इसको उल्टा कर लेंगे। उल्टा कर लीजिए, अच्छे से फ्लैट बिछा लीजिए। जिप हमारी सेंटर पे ही होनी चाहिए इस तरीके से। जिप हमारी लग गई सेंटर में, साइडों से फिटिंग की सिलाई है। अब एक सिलाई इस साइड यहाँ से यहाँ तक, दूसरी सिलाई यहाँ से यहाँ तक, दोनों सिलाई लगा लेना है। स्ट्रेट पट्टी से रफ साइड को फिनिश कर लीजिए। मैंने दोनों साइड फिनिश कर लिया। कॉर्नर बना लीजिए ऐसे खींचते हुए। तो इस तरीके से दूसरी सिलाई, ये तीसरी सिलाई और इस तरीके से चौथी सिलाई। चार पट्टियों से रफ साइड को फिनिश कर लेंगे। रफ साइड फिनिश कर लिया, बैग हमारा बन चुका है। पलट के सीधा करेंगे, सारे कॉर्नर साइड्स को अच्छे से निकाल लीजिए। अब इसमें आपको मैं कपड़े रख के दिखाती हूँ कि इसका साइज़ कितना बड़ा बना है। कॉर्नर अगर आपने फोर से फाइव इंच कट किया तो ये और भी अच्छा बनेगा, पर ये ऐसे भी बहुत अच्छा है और इसमें काफ़ी कपड़े आ गए हैं। तो अभी अभी दिखाती हूँ अभी आपको। जैसे सिंपल तरीके से हम स्टोरेज बैग बनाते हैं बैग से, उसका साइज़ थोड़ा सा छोटा होता है, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा छोटा होता ही है। पर अगर इस ट्रिक को फॉलो करके आप बनाओगे तो आपका स्टोरेज बैग काफ़ी खूबसूरत बनेगा, साइज़ में भी अच्छा बनेगा। और जो स्लीव का ये पार्ट बच जाता है ना, इससे आपके दो पॉकेट हो गए। तो इन दो पॉकेट में आप अपने सॉक्स रख सकते हो, अंडर गारमेंट्स रख सकते हो, जितने भी छोटे कपड़े हैं जो आप रख सकते हो, हैंकी वगैरह रख सकते हो। लेंथ देख लीजिए इसकी 15.5 इंच और ऐसे विड्थ है इसकी 12.5 इंच और हाइट इसकी 6.5 इंच। थ्री इंच पे कॉर्नर कट किया है तो सिक्स या 6.5 का एवरेज मान लीजिए। इस तरीके से इसकी कॉर्नर बन जाते हैं, मतलब हाइट बन जाती है। देखिए वाइट पॉकेट के साथ है, बहुत ही खूबसूरत सा सिंपल सा हमारा फ्री पैटर्न का स्टोरेज बैग बन गया है। तो ये बिल्कुल सिंपल तरीका, अगर आपको जिप लगानी नहीं आती है तो आप इसको बटन के साइड से रख सकते हो, मतलब बटन के साथ रखिए। जिप लगाने का भी फिर कोई झंझट नहीं है, पर मुझे जिप पर्सनली बहुत पसंद है।
और आप चाहो तो इसे बटन पट्टी के साथ भी रख सकते हो। तो ये बिल्कुल सिंपल सा तरीका है इसे बनाने का। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.